Hello and welcome to NewsClick. नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता बोल रहा हूं। आज चर्चा का विषय है सुप्रीम कोर्ट, सबसे उच्च न्यायालय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा के ऊपर चर्चा चल रही है। ये है भूमि अधिग्रहण कानून के ऊपर, और भूमि अधिग्रहण कानून का एक धारा है, ये है चौबीस दो, और इसके पीछे बहुत ही एक अहम मुद्दा है, महत्वपूर्ण है, और इसको समझने के लिए हमें दो कदम पीछे हटना पड़ेगा। 2014 सितंबर में, उस समय यूपीए सरकार थे, एक नया कानून बनाया जो ब्रिटिश जमाने का अठारह सौ चौरानवे का जो भूमि अधिग्रहण का जो कानून है वो बदल दिया, बदल आया। और ये है, बहुत लंबा नाम है, हम संक्षिप्त में इसको कहेंगे लार, एल ए आर आर, भूमि अधिग्रहण का नया कानून। इसका पूरा नाम है right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and acquisition act. इस विषय के ऊपर एक नहीं तीन बार सुप्रीम कोर्ट ने राय दिया। एक था 2017 में, फिर उससे पहले भी एक बार हुई थी, ये है आपका 2014 में, फिर 2017 में, फिर 2018 में। क्या है मुद्दा? ये चौबीस दो धारा क्या कहते हैं कि अगर किसी ने पुराने कानून के मुताबिक भूमि अधिग्रहण किया मगर भूमि भूमि अपने पास नहीं है और पैसा जो भूमि का, जमीन का जो मालिक है वो उनसे नहीं लिया, मगर जो अधिकारी जो भूमि अधिग्रहण कर रहे हैं वो पैसा खजाने में डाल दिया, तो किसके पास किसका होना चाहिए? सचमुच ये भूमि आज कौन अधिग्रहण करेगा, इसका मालिकाना कैसे होना चाहिए? और इसके पीछे बहुत ही एक महत्वपूर्ण बड़े बड़े संस्था हैं, जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो मुकेश अंबानी, जो भारतवर्ष के सबसे अमीर व्यक्ति, वो कंपनी का एकदम आ, हेड में है, चेयरमैन है। और आज सुप्रीम कोर्ट में, मतलब आज मतलब 15 अक्टूबर शुक्रवार के दिन, Justice Arun Mishra का निष्पक्षता के ऊपर सवाल उठाया। कौन उठाया? वहां का एक वकील साहब, नाम है उनका श्याम दीवान जी। और जस्टिस मिश्रा बहुत नाराज हो गए थे। बोला सिर्फ भगवान को मालूम है कि मैं निष्पक्षता निष्पक्षता से काम कर पाऊंगा या नहीं, और आप नहीं कह कह सकते हैं कि हम मैं, क्योंकि यह सवाल क्यों उठा? क्योंकि एक सुप्रीम कोर्ट का एक खंडपीठ ने इस कानून का एक तरह से उसका इंटरप्रिटेशन किया। आज वही जज, और ये खंडपीठ में उसमें तीन जज थे, इसमें पांच जज है, और एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच यानी कि संवैधानिक एक खंडपीठ ये कैसे लेगा। तो ये मुद्दे के पीछे सरल भाषा में समझाने के लिए हमारे साथ आज NewsClick के स्टूडियो में पत्रकार कुमार संभव श्रीवास्तव है। 11 साल पत्रकारिता कर रहे हैं और बिजनेस स्टैंडर्ड अखबार का कंट्रीब्यूटर एडिटर है, को फाउंडर है लैंड कॉन्फ्लिक्ट वॉच की। और इन्होंने इस विषय के ऊपर नितिन सेठी के साथ 24 अप्रैल एक लेख छपा था और इस विषय के ऊपर सोशल मीडिया में भी दो तीन दिन पहले इन्होंने ट्वीट किया। कुमार, आपका ट्वीट तो न्यायाधीश अरुण मिश्रा और सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी नाराज हो गए थे, बोले हमको सब मानना नहीं चाहिए, सोशल मीडिया में क्या हो रहा है। तो नितिन सेठी ने बोला कि नहीं, ये पुराना लेख है, ये 24 अप्रैल हम लोग ने प्रकाश किया। तो ये मुद्दा क्या है और इसके पीछे क्यों इतना विवाद है, जरा सरल भाषा में आप समझा दीजिए।
जी। जी, तो ट्वीट के ऊपर मैं बाद में आऊँगा, पर जैसा आपने मुद्दे के बारे में कहा तो पहले मुद्दे पे ही बात करते हैं। और आपने बताया भी उसको थोड़ा सा उसमें और मैं उसको और डिटेल में और सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूँगा। तो दो जो अठारह सौ चौरानवे का कॉलोनियल एरा का जो कानून है वो बहुत ही किसानों के और जो लैंड ओनर्स हैं उनके हितों के खिलाफ माना जाता था और इसी वजह से उसको संशोधित किया गया 2014 में। 2013 में पारित हुआ था, उसका इम्प्लीमेंटेशन शुरू 2014 में हुआ। तो उस जो अठारह सौ चौरानवे के कानून में किसी भी ज़मीन को सरकार फोर्सफुली ले सकती थी, कॉम्पनसेशन बहुत कम होता था, मुआवजा बहुत कम था और उसमें हाँ, और बोल के कि ज़बरदस्ती करके उसको ले सकते थे।
मुआवजा बहुत कम था, जबरदस्त वो अधिग्रहण कर सकते थे,
उसको ठीक करने के लिए जो 2013 का कानून है उसमें बहुत सारे नए प्रोविज़न लाए गए, उसको प्रोग्रेसिव और एक तरह से सबसे बड़ा लैंड रिफॉर्म माना गया उसको कि ये रिफॉर्म हुआ है Land Acquisition के उसमें। उसमें तीन चार बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें थीं। एक तो ये था कि आपको अगर या तो प्राइवेट कंपनी के लिए अगर ज़मीन ली जा रही है या प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के लिए ली जा रही है तो आपको कम से कम सत्तर प्रतिशत लोगों से परमिशन, कंसेंट लेनी पड़ेगी, उनकी अनुमति लेनी पड़ेगी, आप ज़बरदस्ती नहीं ले सकते हो।
उनकी अनुमति लेना चाहिए।
दूसरा चीज़, उन्होंने जो मुआवजा था उसको बढ़ा दिया, चार गुना कर दिया गांव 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 के इलाकों में और शहरी इलाकों में दो गुना, तो उसको वो काफ़ी ज़्यादा हो गया। और इसके अलावा रिहेबिलिटेशन, रीसेटलमेंट, उनको पुनर्स्थापित करने का भी एक प्रोविज़न हुआ कि जिनसे ली जाएगी।
तो ये इतने सारे संशोधन हुए उसमें, तो ये एक तरह से पुराना जो कानून था उसमें जितनी आसानी होती थी सरकार को या कॉरपोरेशंस को, कंपनी को ज़मीन लेने में, वो बदल गई।
वो बदल दिया। और ये भी आप भूलिए मत कि उस समय सारे राजनीतिक दल दल ये कानून का समर्थन किया, वो चुनाव का पहले था।
इसके खिलाफ थे, चुनाव के पहले थे, बाद
और ये भी आप मत, दोबारा मैं कह रहा हूँ, मोदी सरकार आने के बाद काफ़ी इन्होंने कोशिश किया यही चौबीस दो धारा में बदलाव लाने के लिए। अध्यादेश एक बार नहीं तीन बार लाया, एक संसदीय समिति भी गठन किया, फिर भी कुछ कर नहीं पाए।
फिर भी कुछ नहीं कर पाए। तो वही तो इसके जो ये तीन चार फ़ायदे थे, ये नए प्रोजेक्ट्स को तो नए जब भी ज़मीन ली जाएगी किसी किसानों से 2014 के बाद, उन सबको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन एक ये जो 24 धारा थी, इसका पर्पज़ ये था कि कुछ पुराने लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल जाए जिनकी पहले ज़मीन ली गई है, क्योंकि उनके प्रति अनफेयर हो आप, नए लोगों को तो मिल रहा है, पुरानों को नहीं मिल रहा है। तो इसने कहा कि जिन जिन केसेस में अभी तक ज़मीन नहीं ली गई है या जहां मामले अटके हुए हैं विवाद की वजह से, उसको नए कानून का फ़ायदा मिल जाए।
जो पाँच साल आपने ज़मीन का पोजीशन नहीं लिया और आपने जो मुआवजा वो बैंक का खाता में नहीं लिया,
नहीं गया, क्योंकि वो पुराने केसेस में बहुत कई केसेस में विवाद चल रहा था कि फार्मर्स देने को तैयार नहीं थे, तो कोर्ट में अटके हुए हैं मामले, कहीं अटके हुए हैं। तो उस समय की सरकार ने, पार्लियामेंट ने ये सोचा कि चलो जिनके मामले अटके हुए हैं उनको भी नए कानून का फ़ायदा दे देते हैं। तो उस समय तक पाँच साल से जो ज़मीन नहीं ली गई थी या जिनका मुआवजा नहीं दिया गया था, उनको भी नए कानून के हिसाब से ज़मीन दोबारा ली जाएगी। ये इसका चौबीस दो का, धारा चौबीस दो का प्रोविज़न है। अब इसमें आ, इस प्रोविज़न के आधार पे बहुत सारे जगहों पे किसानों ने जो अटके हुए मामले थे उनको चैलेंज किया और across the country supreme court में भी और कई हाई कोर्ट्स में भी जजेस ने, कोर्ट्स ने किसान, हाँ, सौ के ऊपर केसेस हैं ऐसे।
आपसे क्या सौ से भी ज़्यादा ऐसे जजमेंट्स।
आप जो इनफैक्ट वो हियरिंग में जो अभी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है उसमें ऑन रिकॉर्ड है कि आ, वकीलों ने उसमें ऑन रिकॉर्ड कहा हुआ है कि सब जगह देश भर में ऐसे बहुत सारे केसेस, सौ से ज़्यादा जो हैं जजमेंट्स हो चुके हैं जिन्होंने चौबीस दो धारा के आधार पर किसानों को ऑलरेडी उसका फ़ायदा दिया है कि या तो ज़मीन उनको वापस मिलनी मिली है या उनको नए कानून के हिसाब से दोबारा से प्रक्रिया होके ज़्यादा मुआवजा मिला है और पुनर्स्थापन वगैरह मिला है। तो ये ये स्थिति थी नए कानून की धारा की और इसमें ऑलरेडी किसानों को फ़ायदा मिल रहा था, कोर्ट्स जजमेंट दे रहे थे किसानों के फ़ायदे में, जब तक कि ये एक केस नहीं आया, वो था गुजरात हाई कोर्ट में रिलायंस की एस के बारे में,
तो ये जरा आप समझा दीजिए। जामनगर का वहाँ का किसान ने कहा कि यहाँ पे जो रिलायंस एक बहुत काफ़ी बहुत सारी ज़मीन वहाँ खरीदने चाह रहे,
पच्चीस स्क्वायर किलोमीटर।
पच्चीस स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक पूरा एक शहर के तरह, और एक विशेष आर्थिक क्षेत्र Special Economic Zone बनने के लिए इन्होंने खरीदना चाहिए था।
जी।
और बहुत सारे वहाँ का किसानों ने ये विरोध किया।
और 10 साल लगातार कुछ भूमि अधिग्रहण नहीं हो पाया। उसके बाद गुजरात का हाई कोर्ट ने ये 24 दो बोला जी ये कानूनी नहीं है।
हम्म।
तो फिर जनवरी 2018 में ये सुप्रीम कोर्ट में चला गया और वहाँ के दो जज का एक बेंच, अरुण मिश्रा जी जो खंडपीठ का जो नया, जो वहाँ का जो जज हेड था, जो न्यायाधीश थे, उन्होंने भी ये मान लिया। मगर उस समय कुछ दिनों के बाद,
उन्होंने माना नहीं था, वो हियरिंग चल रही थी अभी।
अच्छा हिल सॉरी हिला हियरिंग चल रहे थे, मगर इसमें दो और जजमेंट आ जाता है, ये जरा समझा दीजिए।
जी।
एक तो है पूना म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन वन और इससे पहले एक और था इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये जरा समझा दीजिए ये तीन जजमेंट के।
जी। जी। जी बिल्कुल। तो जामनगर वाला तो जैसा कि आपने कहा कि वो रिलायंस के खिलाफ किसानों ने अप्रोच किया इसको, और रिलायंस ने उल्टा फिर पिटीशन फाइल किया किसानों के खिलाफ, ये बोलते हुए कि 24 दो प्राइवेट कंपनीज पे लगनी ही नहीं चाहिए। ये उनका आर्ग्यूमेंट था और हाई कोर्ट मान गया। हाई कोर्ट मानने के बाद किसानों ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी पिटीशन दायर करी और उस समय तक उनको भी ये थोड़ा भरोसा रहा होगा कि इस केस में धारा चौबीस दो में किसानों के पक्ष में बहुत सारे जजमेंट गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने खुद किया है, जो कि एक केस आप बोल रहे हो पुणे वाला 2014 का है, उसमें जस्टिस लोधा के अंडर एक बेंच थी, उन्होंने इसी धारा चौबीस
जस्टिस आर एम लोधा और साथ में जस्टिस मदन लोकुर और कुरियन जोसेफ, तीन जज का एक बेंच था।
मदन लोकुर जी, तीन जज की बेंच थी और उन्होंने इसी चौबीस दो के अंदर किसानों के पक्ष में और इसी इंटरप्रिटेशन को लेके कि ये धारा लगनी चाहिए और अगर ऐसा नहीं हुआ है तो वो किसानों को ही उसका फ़ायदा मिलेगा। ये 2014 में ये जजमेंट दे रखी थी तीन बेंच ने, जैसे कि आपने बोला। लेकिन जब ये रिलायंस का केस आया तो ये दो जज की बेंच के सामने आया, अरुण मिश्रा, Justice Arun Mishra और एक और जज उस, उनके साथ, और ये हियरिंग चल रही थी। तभी एक दूसरे केस में, इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के केस में, उसमें उन्होंने वो भी एक तीन जज की बेंच थी जिसमें जस्टिस मिश्रा, अरुण मिश्रा ही सुन रहे थे, और उन्होंने इस इंटरप्रिटेशन को कि अगर किसानों ने मुआवजा लेने से मना किया है तो वो इसके चौबीस दो के धारा के पक्ष में अपना अधिकार नहीं मांग सकते हैं, उन्होंने ऐसा जजमेंट दिया। और उसके कुछ दिनों बाद ये रिलायंस वाली हियरिंग दोबारा होनी थी।
मगर उसके बाद एकदम चीफ जस्टिस तक पहुंच गया,
हाँ, उसके पहले ये हुआ कि क्योंकि इन्होंने तीन जज की एक बेंच थी 2014 की, जिसने कि एक दूसरा ऑर्डर दिया हुआ था, और फिर एक और तीन जज की बेंच ने उसको पलट दिया, वो स्टे कर दिया।
पलट दिया, वो स्टे कर दिया वो जजमेंट जिसमें Madan Lokur ji was the head of.
तो इसमें तो अभी तो जो 2014 की थी उसमें मदन लोकुर जी थे, उन्होंने किसानों के पक्ष में दिया था। फिर Justice Arun Mishra की एक और तीन जज की बेंच ने उसको पलट दिया।
तो फिर मदन लोकुर जस्टिस एक और जो बेंच थी तीन जज की बेंच में, उन्होंने इसको नोटिस किया,
और उन्होंने बोला कैसा हो सकता है कि तीन जज का बेंच एक ही सुप्रीम कोर्ट का तीन जज के अलग अलग तरीका से एक ही कानून का इंटरप्रिटेशन करे।
अलग कैसे हो सकते हैं। तो फिर उन्होंने, वो भी तीन जज की बेंच थी, और उन्होंने Justice Arun Mishra की तीन जज की बेंच की उसको रोक दिया ऑर्डर को कि ये स्टे रहेगा और दूसरी कोई भी जहां पर भी इस सब की हियरिंग हो रही है, इंक्लूडिंग रिलायंस वाला जो केस था, जहां पर भी चौबीस दो की धारा का इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड कोई भी मुद्दा है, उसकी हियरिंग रुकी रहेगी जब तक कि एक बड़ी बेंच, या उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस इस पे डिसीजन नहीं लेते।
और उस समय चीफ जस्टिस ने फरवरी 2018 में ये एक नया संवैधानिक बेंच या कॉन्स्टिट्यूशनल एक एक जो खंडपीठ उन्होंने किया जिसमें पांच जज थे, डेढ़ साल कुछ नहीं हुआ।
जी, तो उन्होंने घोषणा कर दी कि बनेगी ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, पर उसमें अभी तक वो बनी नहीं थी।
फिर हाँ,
डेढ़ साल के बाद वो शुक्रवार को उसका घोषणा हुआ कि वो जज बेंच बनाई गई।
तो सवाल उठा कि एक बार अरुण मिश्रा जी एक खंडपीठ में एक तरह से इंटरप्रिटेशन दिया, अब पांच जजों का जो संवैधानिक खंडपीठ में उसको यहाँ पे निष्पक्षता से वो जजमेंट दे पाएंगे नहीं। ये पांच जो संवैधानिक जो खंडपीठ है इसमें Justice Arun Mishra सबसे सीनियर है, justice Indira Banerjee, justice Vineet Saran, justice MR Shah, justice Ravindra Bhat.
जी।
तो इसका ये ये जो मुद्दा है इस विषय के ऊपर आपका क्या कहना है, और इसमें आपका ट्वीट के बाद भी ले आइए आप।
जी, तो अ, आज जैसे कि हियरिंग हो रही थी और उसमें सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी ने कहा कि अ, सोशल मीडिया पर अ, इस तरह से आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं दो दिन पहले किसी भी हियरिंग के पहले, महत्वपूर्ण मुद्दों की हियरिंग के पहले इन्फ्लुएंस करने के लिए वो, तो वो आ, वो असल में बात बिल्कुल सही नहीं है। वो आ, उसमें बिल्कुल भी फैक्ट नहीं है, क्योंकि जो मैंने इसके पहले तक बोला और जो मैंने रविवार को जो ट्वीट में लिखा था, सारा डिटेल लिखा था, वो मेरी और नितिन सेठी ने जो एक स्टोरी करी थी, जिस जो भी अभी तक मैंने बैकग्राउंड बोला है वो सब उस स्टोरी में था। वो एक जर्नलिस्टिक एक्सरसाइज रिपोर्टाज थी, वो 24 अप्रैल को की गई थी, वो इस हियरिंग के काफ़ी पहले थी, छः महीने पहले।
वो चौबीस अप्रैल चौबीस अप्रैल
और उसमें ये सारा कि किस तरह से एक एक पेचीदा कोर्ट की जो प्रक्रिया है इसको डिसीजन लेने की, और कैसे इसमें डाउट्स हो रहे हैं कि दो बेंच एक दूसरे के खिलाफ जजमेंट्स दे रही हैं। और अब ये, और जबकि हमने उस स्टोरी में ही फैक्चुअली ये भी लिखा था कि अब दो तीन बराबर बराबर स्ट्रेंथ की बेंच जब दो डिसीजन दिए हैं तो एक इंडिपेंडेंट थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल बड़ी बेंच बनेगी जो कि इसका डिसीजन लेगी।
और आप आपका जो आपने जो युक्ति का इस्तेमाल किया कि एक जज ये सारे बेंच में नहीं होना चाहिए था।
हाँ, तो वो एक मतलब लॉजिकल,
मगर Justice Arun Mishra ये तो माना नहीं।
हाँ, वो अब
वो कहना है हमारा निष्पक्षता के ऊपर आप क्यों प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं, ये आपका श्याम दीवान जी को सवाल उठाया है उन्होंने।
जी, तो इसमें तो जर्नलिस्ट की तरह हमारा काम तो फैक्ट्स को बाहर रखना है, जो कि हमने अभी तक रखा है। और उस फैक्ट्स में कहीं भी ये तो फिर रीडर के लिए है और जनता के लिए कि उसको देख के अगर उन्हें डाउट हो रहा है और जनता या सोशल मीडिया पर लोग ऐसा बोल रहे हैं, तो ये उन फैक्ट्स के आधार पे उनको अपना डिसीजन बनाना है।
और आपने वो दुष्यंत दावे का जो चिट्ठी जो चीफ जस्टिस गोगोई को उन्होंने लिखा था, तो सुप्रीम कोर्ट जब छुट्टी में थे, वेकेशन बेंच, दो जजमेंट अडानी ग्रुप के ऊपर दिया, और मैंने दावे जी ने कहा था कि ये सुप्रीम कोर्ट का अपनी जो नॉर्म्स है, जिस तरह से एक खंडपीठ को गठन करना चाहिए उस तरह से नहीं किया गया, और एक निजी कंपनी, एक निजी ग्रुप को हज़ारों करोड़ का फ़ायदा मिलने का संभावना है।
जी,
इसके साथ आपने ये ये विषय के ऊपर क्यों आपने जोड़ दिया?
तो क्योंकि एक आ, सुप्रीम कोर्ट का एक सीनियर लॉयर उसी प्रक्रिया के खिलाफ एक आवाज़ उठाता है कि ये ऐसा हो रहा है, उस पर या तो इंक्वायरी होनी चाहिए या उस पर कुछ होना चाहिए, उसका उसकी वेरिसिटी क्या है और कितना है वो आगे उनको डिसीजन लेने की जगह बात है। पर जो जो सवाल उठ रहे हैं और जिस तरह से सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स रहे हैं उनको हमने एक तरह से एक फैक्ट्स के आधार पर रखा। और उसको उस समय रखने की वजह भी यही थी कि आप आप स्टोरीज़ करते हैं, रिपोर्टाज करते हैं एज अ जर्नलिस्ट, और भूल जाते हैं, और उनकी और जब दोबारा इशू दोबारा इशू हुआ है तो उसको उसको वापस लाने की ज़रूरत तभी होती है।
लोग भूल जाते हैं, तो इसीलिए आपने दोबारा याद दिला दिया।
और स्टोरीज़ की वैल्यू वही है कि फैक्ट्स हैं और वो हमेशा रिलेवेंट रहते हैं।
ठीक है, देखिए कुमार संभव, ऐसे बहुत सारे ऐसे मुद्दा है और बहुत सारे ऐसे उदाहरण हम दे सकते हैं। आप ही का अखबार वो जो बिजनेस स्टैंडर्ड में मार्च 2019 में देव चैटर्जी ने एक लेख लिखा है, 5300 एकड़ एक वहाँ पे भी एक एस ई जेड विशेष एक आर्थिक क्षेत्र में नवी मुंबई में एक नया शहर बनाने, यही रिलायंस ग्रुप और वहाँ का महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री फडणवीस जी ने उसका जो लैंड यूज़ का बदल दिया। इसमें महाराष्ट्र सरकार का सिडको है, city and industrial development corporation, Jai corporation है जिसका चेयरमैन है आनंद जैन, और एक है स्किल इंफ्रास्ट्रक्चर जिसका डायरेक्टर है निखिल गांधी जी, जो लोग समझते हैं सरकार और या या मोदी जी के करीब व्यक्ति हैं। वहाँ पे भी यही यही कहानी है। वो भूमि अधिग्रहण वहाँ का गांव वाले पुरान पनवेल, वो भी उन्होंने विरोध किया और वो ज़मीन बहुत महंगा है, एक लाख करोड़ के ऊपर है। तो हमें मालूम नहीं है सचमुच क्या कहा जाएगा, ये जजमेंट क्या होगा, मगर मुद्दा हमें जो समझ में आ रहा है कि सरकारी संस्था सिर्फ आप पैसा सरकारी खजाने में डाल दिया, मगर जो ज़मीन जिससे आप खरीद रहे हैं वो ये आपसे मुआवजा नहीं लेने के तैयार है।
तो भूमि किसके पास है, किसके किसके पास, और इसका मालिकाना किसका साथ होना चाहिए, यही तो मुद्दा है।
हम्म। हाँ, मतलब लॉजिकली भी देखा जाए कि कंपनी ने या सरकार ने बोला कि कंपनी ने बोला कि मैंने तो अपना पल्ला झाड़ दिया, मैंने अपना पैसा दे दिया है। अब अगर किसान लेने को तैयार नहीं है तो वो सरकार के पास पड़ा रहेगा। तो किसान के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, जिसकी ज़मीन है उसके पास तो पैसा नहीं आया और वो देने को तैयार भी नहीं है। वही सारे स्टैंडर्ड नए कानून में अगर देखे जाएं तो नए कानून के हिसाब से तो उसको फ़ायदा मिलेगा, जस्ट बिकॉज़ कि वो पुराने कानून के हिसाब से उससे ज़मीन ली गई थी और वो थोड़ा सा अगर उसको एक्सटेंड करने की कोशिश भी की जा रही है कि बेनिफिट दिए जाएं, तो उसके ऊपर ये सारा का सारा इंटरप्रिटेशन की का मामला है कि वो सारे प्रोजेक्ट्स फिर अटक जाएंगे और उनको नुकसान होगा। ये ऑलरेडी हो चुका है बहुत सारी कंपनीज़ को, कुछ कंपनी नहीं देना चाहती तो वो अब उसके खिलाफ जो है उसको ख़त्म करने के लिए कोर्ट में गुहार लगाया हुआ है उन्होंने। और आपने शुरू में भी एक बार बोला था कि जब नई सरकार आई थी तो उसने ऑर्डिनेंस लाके और अमेंडमेंट लाके इसको ख़त्म करने की कोशिश तीन बार करने की कोशिश की थी, और यही एक जो प्रोविज़न था बाकी दूसरे के अलावा इसको भी ख़त्म करने की कोशिश की गई थी।
एक बार नहीं, तीन बार।
ये अलग बात है कि आ, ना सिर्फ बीजेपी, उसके बाद तो राज्य सरकारें चाहे किसी भी पार्टी की हों, कांग्रेस की भी और बीजे की बीजेपी की भी, उन्होंने इस नए कानून को डाइल्यूट करने की कोई कसर नहीं छोड़ी है। उन्होंने अपने स्टेट के कानून बना बना के और इसके प्रोविजंस को बाईपास करने के बहुत सारे रास्ते निकाले हुए हैं सारे राज्य सरकारों ने। आ, पर ये जो एक केंद्रीय इसका मुद्दा है, ये राज्य सरकारें अपनी तरफ से नहीं कर सकती हैं, इसीलिए ये इतना पेचीदा अभी सुप्रीम कोर्ट में अटका हुआ है।
धन्यवाद कुमार संभव श्रीवास्तव, आपने सरल भाषा में, ये बहुत ही एक जटिल विषय है, इसमें कानून है, इसमें भूमि अधिग्रहण है, सब कुछ मिले जुले है और सिर्फ समय बताएंगे कि हमारे सबसे उच्च न्यायालय का जो संवैधानिक खंडपीठ, इनका राय क्या होगा और ये जो नया कानून है, जो भूमि अधिग्रहण का कानून, इसका कानून का फ़ायदा किसको मिलेगा? किसान का मिलेगा, जो भूमि का जो मालिक है, या सरकार, राज्य सरकार, केंद्र सरकार और बड़े बड़े पूंजीपति को मिलेगा? धन्यवाद, धन्यवाद। Thank you very much for being with us.
Thank you.